तो कोट से हमें उमीद करनी चीए मुश्किल से 10 परशंट जो हमारा दूसरा समयदानिक रास्ता है पीस्फूल प्रटेस्ट वो हमें 90 परशंट कामियाभी दिलाएगा और मेरे ख्याल से अब वो समय आ गया है कि हमें जो जच साहिबान हैं उनके किलाब भी सेक्शन 4 का इस्त सबसे बड़ी समस्या मनुवात को है उसका एक छोटा सा उधारन है और यह चोटा सा उधारन ऐसा है जो मनुवात की जड़ और बुनियात को खोकला कर सकता है दो महिलाएं जो मेरे दोनों तरफ खड़ी हैं नवदीब कौर और डॉक्टर रितु सिंग इनका कसूर क्या है सबसे बड़ा इनका कसूर यह है कि इनको देखकर एक तो यह SC कम्यूनिटी से आती हैं दूसरे यह महिलाएं हैं और इनको देखके मनुवाधी जो अपने आपको बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट जूटा इनको देखके उन्हें इनकी सबसे बड़ी गलती और यह है हमारी सबसे बड़ी जो एक पॉइंट है जिसको हमें हाइलाइट करना और समझना सबसे ज़रूरी है जो डॉक्टर रितू सिंग से इनकी जो प्रिंसिपल हैं सवीता रोय प्रॉब्लम सिरफ एक है यह उनसे ज्यादा अच्छा इंग्लिश बोलती हैं उनसे ज्यादा अच्छा इस उमर में अपना सब्जक्ट जानती हैं उनसे ज्यादा यह केपिबल हैं यह बुनियादी तो शुरू शुरू में और मुझे कहने में कोई कोताई नहीं है कि इनको SCST Act जो है उसके बारे में खुद knowledge नहीं थी कि कानून क्या है जो हमारे समाज के लोग जो SCST समाज के लोग हैं उन्हें खुद यह नहीं पढ़ता लगता कि उनके साथ प्रतार्णा हो रही है जो उनके कि आब से केज़ डाला जो हई कोर्ट की जब तक में इनका वकील नहीं था जो हई कोड में केस डाला पहला उसको करने का वज़ा क्या थी टेक्निकल वज़ा और हमारी हमारी जिम्मेदारी है कि हम Judgment को और क्रिटिसाइस करें जब हैं जब हम सच्छाई सामने या पाएंगे सिर्फ एक वज़ा से के प्रिंसिपल को पर्सनल केपैसिटी में इन्होंने रिस्पांडेंट नहीं बनाया इस वज़ा से इस टेक्निकालिटी पे इनकी पहली डिस्मिस हुई और उसके बाद अपील भी इसी वज़ा से डिस्मिस हो गई जो मैंने आर्ग्यू की थे मगर मैंने इनका केस जब पढ़ा और इनकी बात सुनी तो मैंने इनसे बोला यह आपने सबसे पहले इसकी एफ़ायर क्यों नहीं कराई आपके साथ तो पहले दिन से वो यह कह रही है कि तुम कपड़े किस तना के पहनती हो यह तरीका नहीं है लोगों को यह कपड़े पहनने का और आपकी स्टाइल में रती हो यह तरीका नहीं है यह सारे इनके पास सबूत हैं इस बात के यहां से शुरुआत हुई उसके बाद इन्होंने खुद बताया आपको कि इनके स्टूडेंट्स ने इनके बारे में इतनी तारीफे लिख उन्होंने रिकॉर्ड्स जो हैं फोर्ड्स किये रिकॉर्ड्स को तोड मरोड के कोट में पेश किया और जब किसी से काम नहीं चला तो जूटे स्टूडेंट्स के नाम से बगेर सिगनेचर के बगेर किसी स्टूडेंट का नाम जिसमें कंप्लेंट का नाम ही कोई नहीं है वो एक जूटी कंप्लेंट खुद लिखके रिकॉर्ड पे लाए, ये सब बड़े-बड़े अपराद हैं, जो प्रिंसिपल साहिबा, जो लोगों को ग्यान देती हैं, अच्छाई और समझदारी का स्टूडेंट्स को वो इस प्रकार के क्रिमिनल अपरादों में लिप्त हैं ये सबी SCST Act में भी गुना हैं, अपराद हैं, जूटे दस्तावेस, कोट में पेश करना अपने आप में एक बड़ा अपराद है, ये भी अपराद उन्होंने किया है, ये बाते इनको के SCST होने की वज़ा से इनको प्रताडित किया जा रहा है, यदि ये बात मैं कहूं तो शायद गलत होगी, ये बात ये खुद कहें तो शायद गलत होगी, इनके साथ जितने लोग खड़े हैं, वो ये बात को कहें तब भी गलत हो सकती है, लेकिन इनकी Chairman, जो Managing Committee की दौलत राम कॉलिज की Chairman है, उन्होंने ये बात रिटन में दी है, के इनके साथ इसलिए प्रता जाना चाहिए और इनके साथ इसलिए प्रतार ना हो रही है इनके साथ इसलिए ज्याद्ती हो रही है कोई और इनका कसूर नहीं है कि ये शरूल कास्ट को बिलॉंग करती है ये finding जो उस college की सबसे बड़ी authority है चेर्मेन चेर्मेन ने ये बात अपनी official मीटिंग करके और ये फाइंडिंग दी है आप बताइए किसी कोट को किसी अदालत को किसी इंसान को इस बात पे शक होना चाहिए तो ये है इस बात की सच्चाई फिर उसके बाद ये गई अलग-अलग जगा पे शरूल कास कमिशन में गई क्या हुआ इनका ये पारलिमेंटरी कमेटी में भी गई वहां से भी इन्याय नहीं मिला क्या कहा गया कि हम इंडिविजुल केस नहीं लेते कलेक्टिव केस की हालत देश में ये है कि किसी भी शरूल कास शरूल ट्राइब को आभी बता रही थी ये और हम सब जानते हैं कि इतनी सारी सीटे खाली पड़ी है रोज प्रतार ना हो रही है एक केस में सजा नहीं होती है रोज धमकाया जाता है रोज रेपस हो रहे है शरूल कास शरूल कास कमीटी के साथ ये तो कलेक्टिव पार्लेमेंट्री कमीटी का काम है individual काम हम नहीं करते individual करते नहीं collective हो भी राउन से तो किसलिए बैटे हैं ये है हमारी समाज की हमारे शिस् टेम की कमी डॉक्टर इतु सिंग का केस इनका अकेला केस नहीं है ये मिसाल बनेगा कि इस तरीके से शरूलकास्ट महीला के साथ जो ब्रिलियंट है जो किसी भी अपने समकालीन और समकक्षी है टीचर से अपने फील्ड में ज्यादा अच्छी है उसको किस तरीके से एक लववे के तरहां उसका अंगूठा काटा जाता है ये आज की एक लववे हैं जिनको पकड़के उनका अंगूठा काटने की नहीं उनकी हाथ और गर्दन काटने की कोशिश ये मनुवादी समाच कर रहा है इसलिए हमें इसके लिए लड़ना पड़ेगा आप सुनिए कि एफ आप सब लोगों ने 2 अपरेल 2018 को जो प्रदर्शन किया था जो सरकार को दिखाया था सुप्रीम कोर्ट को उसके बाद अपना कोर्स करेक्शन करना पड़ा था और अपनी पहली जजमेंट का क्रिटिसिजम करना पड़ा था बहुत जबरदस्ट और 18A सेक्शन आया था इनके लिए 18A का पुलीस ने इस्तिमाल नहीं किया एफ आर नहीं कीन हम अदालत में गए अदालत में जजज साहिबाने भी और में इस बात में कोई कहने में शक्षुबे की गुंजाइश नहीं है एक खेर कानूनी ओर्डर पास किया जो नहीं करना चाहिए था और यह क्रिटिसिसम है उसका और मैं उसका खिम्याजा भुकतने का दे तैयार हूँ वो जजजमेंट एक ऐसी जजजमेंट थी कि जो इनकी एफ़ायर नहीं करने की जजजमेंट है कि उससे बेकार, illegal जजजमेंट कोई नहीं हो सकती और मेरे ख्याल से अब वो समय आ गया है कि हमें जो जजज साहिबान हैं उनके खिलाब भी section 4 का इस्तेमाल करना पड़ेगा वो कोई इससे उपर नहीं है क्योंकि इस प्रकार की बेइमानी जिस तरीके से जजजमेंट में नजर आती है वो ज्यादा दिन नहीं चल पाएगी उसके लिए जरुरत हमारी है हमारे लोग कोट के उपर विश्वास करते हैं बहुत ज्यादा करना चाहिए विश्वास लेकिन कोट जो है हमारे चार सुप्रीम कोट के जज सड़क पे आके कह चुके हमारी मदद करो ये जो compromise system है judicial system भी वो खुद अपने आप में इतना शर्मिंदा है के चार सुप्रीम कोट के सुप्रीम कोट judges आके कह चुके हैं के public हमारी मदद करें तो कोट से हमें उमीद करनी चीए मुश्किल से 10% जो हमारा दूसरा समयदानिक रास्ता है peaceful protest फो हमें 90% कामियाबी दिलाएगा कोट भी जब ही फैसले करेंगे जब उन्हें पता रहेगा open court का concept क्या है कि लोगों को ये फैसले हमारे बुरे लगेंगे अगर हम अन्याय करेंगे तो लोग हमारे किलाफ खड़े होंगे open court का जो concept है वो यही है तो लोगों को खड़ा होना पड़ेगा गलत judgments की criticism करनी पड़ेगी जो तोड मरोड के judgments की जाती है किसी भी हालत में SCST, minority, OBC और महिलाओं के खिलाफ judgment हर पास की जाती है उसके खिलाफ सड़कों पे आना पड़ेगा और डॉक्टर रितु सिंग के लिए हम सड़कों पे नहीं आए तो डॉक्टर रितु सिंग पहली तो जरूर है आखरी नहीं है हजारो जो जगाएं बाकी है मैं इस platform के माध्यम से और अभी मेरे साथ बड़े-बड़े नेता मौझूद है उनके माध्यम से और वो भी करेंगे आप सबसे गुरारिश पूरे देश के जितने भी एड़ॉक टीचर्स है खास तोर पे हमारे जो एलिजिबल केंडिडेट्स हैं सब काम चोड़के आज ही सड़क पे आ जाना चाहिए अपना ज्यादा से ज्यादा समय पीस्फुल प्रोटेस्ट में निकालना चाहिए हजारों लाखों नौकरियां पड़ी हुए खाली जो उनका इंतजार कर रही है ये जो अपॉइंटिंग अथॉरटीज है ये नौट फाउंड एलिजिबल या सूटेबल नहीं है ये अपॉइंटिंग अथॉरटीज उस जगह पे बैठने के लिए सूटेबल नहीं है इनको हटा के हमारे लोगों को SC, ST, OBC और Mind or T के लोगों को जब तक अपॉइंटिंग अथॉरटीज पे नहीं बिटाये जाएगा ये तो बाई अन लार्ज नहीं जो इंटर्व्यू लेते हैं वो अथॉरटीज सारी नॉन सूटेबल है जिस तरीके से इतनी सारी विकेंसी मौझूद है समाज में हमारे हर डिपार्टमेंट में विकेंसी मौझूद है उसमें हर रोस चोरी हो रही है उसको 5 साल बाद 10 साल बाद दिखा दिया जाता है कि सिस्टम चर्मरा जाएगा इसलिए हम जेनरल केटेगरी के लोग ले लेंगे ये बेहिमानी है ये चोरी है ये डकैती है SC, ST, OBC के लोग, माइनौर्टी के लोग किसी भी दिन जेनरल केटेगरी के लोगों से ज्यादा समझदार हैं, ज्यादा केपबल हैं, ज्यादा और ये डिबेट का विशे नहीं है हमारे देश की जो सितियाज वो इसलिए कि 90% सीटो पर इनकॉंपिटेंट लोग बैठे हैं अब सबको पता है, जनल केटेगरी के लोग बैठे हैं रिजल्ट क्या है, हमारा देश यूमन इंडाइस पे, जो वर्ड की सारी जितने सर्वे आते हैं, 150, 200 में से 170, 180, क्यों हो जाता है क्योंकि 90% इनकॉंपिटेंट लोग हर जगा बैठे हैं, और जो 85, 87% लोग कॉंपिटेंट हैं, उन्हें सही जगाओं पे नहीं जाने दियो जा रहा है